ये वीडियो मैं बहुत ही डिमांड के बाद बना रहा हूँ क्योंकि ये बहुत नीडेड भी था। कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, कितने भी लॉट्स बाई करो, there is no need of it. But तो इंट्राडे नो रूल, कहीं से भी बाई करो, कोई भी बाई करो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर Hello everyone, so welcome back to Theta Gainers again. और ये वीडियो मैं बहुत ही डिमांड के बाद बना रहा हूँ क्योंकि ये बहुत नीडेड भी था, क्योंकि मैं कैलेंडर स्ट्रेटजीज बना रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ, सब कुछ एक्सप्लेन भी करता हूँ। बट एक क्वेश्चन है जो हमेशा ये आता है कि आ, आप कैसे बाई कर पा रहे हो इतने दूर के ऑप्शंस। सिमिलरली एक्सपायरी डे पे भी लोग पूछते हैं कि zerodha में तो बिल्कुल अलाउ नहीं होता कि आप इतने दूर के ऑप्शंस बाई कर सको, ओपन इंटरेस्ट का रिस्ट्रिक्शन है, सब कुछ है, एक एरिया रिस्ट्रिक्शन है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं आपको एक चीज़ एक्सप्लेन कर दूं, बिल्कुल कट टू कट एक्सप्लेन करूंगा, इसको एक बार सुन लेना और आज के बाद ये क्वेश्चन आप कभी नहीं पूछोगे। देखो, जब मैं कैलेंडर बनाता हूँ तो कैलेंडर एक पोजिशनल स्ट्रेटजी है, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, दो तरीके से हम इसको डिफाइन कर सकते हैं कि आपको क्या करना है। एक फ्लो है, उस फ्लो को फॉलो करोगे तो आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप सिंपल देख लो, मान लो ये इंट्राडे साइड है और ये पोजिशनल साइड है zerodha का, ठीक है। इंट्राडे में zerodha के ऊपर कोई भी ऑप्शन बाइंग का कोई भी रूल रेगुलेशन कुछ भी नहीं है, आप ऑप्शन बाइंग कर सकते हो। वो क्या चाहते हैं और किस तरीके से आपको बचाना चाहते हैं कि इंट्राडे में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं ऑप्शन बाइंग में, आप आराम से ऑप्शन बाइंग कर सकते हो। पोजिशनल में क्या है, पोजिशनल में ऑप्शन बाइंग तभी अलाउड है दूर की जब उसके अगेंस्ट में आपके पास सेल ऑलरेडी हो। Naked buying is not allowed to hold. अब इसमें क्या बोलता है zerodha कि for the safeguarding retailers we are doing this, क्योंकि इतनी दूर का ऑप्शन अगर आप बाई कर रहे हो जो खुद ऑलरेडी पाँच आठ रुपए का चल रहा है और वो तीन दिन बाद जीरो होने ही वाला है, तो उन्होंने उसको और मतलब ओवरनाइट होल्ड करने के लिए आपके ऊपर एक रिस्ट्रिक्शन लगा दी है कि यार आप हारने ही वाले हो 98%, तो आप इसको होल्ड करके क्यों जा रहे हो। तो इसके अगेंस्ट में आपके पास सेल है या नहीं, तो इसके चक्कर में आपको पोजिशनली बाइंग दूर की करने को नहीं मिलती। बट अगर मैं कैलेंडर में आपको सिंपली आ, मैंने मान लो बीस हजार का जो कॉल है वो बेच दिया है ऑलरेडी दस लॉट, तो अब मैं एग्जैक्ट दस लॉट बाई कर सकता हूँ, वो कितनी भी दूर का है जो, ठीक है, उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। पर मैं जैसे ही ग्यारहवां लॉट बाई करने जाऊंगा वहां पे एरर आ जाएगा। तो मैं आपको एक चीज़ बताऊं, अगर आपको दो दो लॉट का कैलेंडर बनाना है, मान लो ओवरनाइट में दो लॉट का कैलेंडर बनाना है, तो दो लॉट आप पहले बेचोगे फिर दो लॉट बाई करोगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट आप लोग क्या करते हो ना, आपको लगता है कि हमें मार्जिन का हेल्प मिल जाए तो हम पहले बाइंग कर लेते हैं। zerodha में ओवरनाइट में पॉसिबल नहीं है कि आप पहले बाई कर पाओ, इसी वजह से वो एरर आता है। तो अगर आपके पास मार्जिन का प्रॉब्लम नहीं है तो आप पहले सेल करो बाद में बाई करो, आपको तब भी मार्जिन बेनिफिट मिलेगा। पर अगर आपका मार्जिन बहुत टाइट है, मतलब आपके पास एग्जैक्ट 2 लाख रुपए हैं, तो आप ये भी कर सकते हो कि पहले एक लॉट सेल करो, फिर एक लॉट बाई करो, फिर दूसरा लॉट सेल करो, फिर दूसरा लॉट बाई करो। ऐसे करके आप ओवरनाइट में हमेशा zerodha में ऑप्शन बाइंग कर सकते हो, कितनी भी दूर से, पर इक्वल लॉट ही बाई कर पाओगे या उससे कम। मतलब 10 लॉट अगर सेल किए हैं तो 8 लॉट आप बाई कर लो, कोई दिक्कत नहीं, 10 कर लोगे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे ही आप 11वां या 12वां करने जाओगे आपको एरर आ जाएगा। क्लियर है ये बात? इंट्राडे में ये चीज़ और भी लागू नहीं होती। इंट्राडे के टाइम पे आपने एक्सपायरी पे मुझे देखा होगा कि मैं मॉर्निंग में ही दो अलग-अलग 1500 पॉइंट ऊपर का पुट, 1500 पॉइंट नीचे का, अ, 1500 पॉइंट ऊपर का कॉल और 1500 पॉइंट नीचे का पुट ऑलरेडी बाई कर लेता हूँ, 35 35 40 40 लॉट। क्यों? क्योंकि वो मैं इंट्राडे में कर सकता हूँ, उसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। पर यही काम अगर मैं बोलूँ कि मैं पोजिशनल में कर सकता हूँ क्या, मैं बिल्कुल नहीं कर सकता। तो सिंपली आप समझ लो इंट्राडे में देयर इज नो रिस्ट्रिक्शन, आप नॉर्मली बाई कर सकते हो दूर से भी, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, कितने भी लॉट्स बाई करो, there is no need of it. But जहां तक बात है पोजिशनली ऑप्शन बाइंग की, उसका अगर आप कुछ एक रेंज है जो zerodha ने डिसाइड की है, उस रेंज के अंदर का कोई स्ट्राइक बाई करते हो जो कि बहुत ही नज़दीक होता है, 500-800 पॉइंट से दूर तो आप कर ही नहीं सकते। अगर उसको आप नेकेड बाई करना चाहते हो तो उसकी एक रेंज डिसाइड की है zerodha ने, उसको आप ओवरनाइट में बाई करके जा सकते हो, ठीक है। बट ओवरनाइट के ऊपर एक सिंपल रूल है, अगर आपको उस रेंज के बाहर का बाई करना है तो आपके पास सेल ऑर्डर पहले से होना चाहिए, अदरवाइज आप उसको बाई नहीं कर पाओगे। क्लियर है ये बात? तो इंट्राडे नो रूल, कहीं से भी बाई करो, कोई भी बाई करो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर पोजिशनली नेकेड होल्ड करना है ऑप्शन बाई तो एक रेंज के अंदर का बाई करना है। अगर पोजिशनली नेकेड, पोजिशनली एक हेज बाई करना है बहुत दूर से, तो उसके लिए पहले से एक सेल ऑर्डर होना चाहिए। अगर आपके पास जो मार्जिन है वो बिल्कुल फिक्स है तो आप एक एक करके करो, एक सेल फिर एक बाई, एक सेल फिर एक बाई, एक सेल फिर एक बाई। तो इससे क्या होगा, टाइट मार्जिन में भी आप एक चीज कर पाओगे। जैसे कि मैं कैलेंडर की ट्रेड डालता हूं तो मेरे पास जो मार्जिन है वो बहुत ही एक ज़्यादा मार्जिन है जो मेरी ट्रेड से काफ़ी डबल साइज का है। तो उससे क्या होता है, मैं कभी भी सेल मारूं बाई मारूं कोई फ़र्क नहीं आएगा। बट अगर आपके पास टाइट मार्जिन है तो आपको एरर दिखाने लगता है, ये एक प्रॉब्लम है। तो आप कैलेंडर को अगर बहुत ही परफेक्टली डालना चाहते हो तो आप ट्राई करो कि अगर आप एक एक लॉट से कर रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पहले सेल करो देन बाई करो। इस वजह से आपको हेज में बाइंग करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप सेम चीज़ अगर banknifty में भी करते हो तो try to sell first and buy उसके बाद। ये चीज़ सिर्फ zerodha में है, अदरवाइज बाकी जगहों पे आप कई जगहों पे देखोगे कि वहां पे आप बाइंग पहले कर सकते हो, ठीक है। बट ये कोई प्रॉब्लम नहीं है zerodha के अंदर, आप मेरी बात समझ रहे हो। This is not a problem, this is just a flow.
आप पहले उनको मार्जिन दो, फिर उसके बाद आप बाई कर लो, उस मार्जिन से थोड़ा बहुत खो दोगे, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। बट अगर आप ओवरनाइट में बाइंग करके ही जा रहे हो इतनी दूर से, आपका अगले दिन थीटा डिके ही होने वाला है, तो उस चीज़ से बचाने के लिए उन्होंने एक रेंज बना दी है जो आपको at the money, out of the money, near the money रखने का ट्राई करेगी, जिसकी वजह से आप पैसे बहुत जल्दी लूज नहीं करोगे। आप ऑप्शन बाइंग में हो तो आप एट द मनी या फिर थोड़ा सा इन द मनी में ही नेकेड बाइंग होती है। अगर आप दूर से कर रहे हो तो आपके हारने के चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे। इसी वजह से नेकेड ओवरनाइट बाइंग्स के ऊपर ये रूल्स लगे हुए हैं, ठीक है, रिस्ट्रिक्शन लगे हुए हैं। बट मैंने अभी यहाँ पे क्लियर कर दिया है, इंट्राडे में नो प्रॉब्लम, पोजिशनल में सिंपली आपको क्या ट्राई करना है कि पहले सेल देन बाई। आप सब कुछ कर सकते हो, कोई भी स्ट्राइक कर सकते हो, कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। अगर आपको सेल और बाई का कॉम्बो नहीं है, स्प्रेड नहीं है, आपको नेकेड बाइंग ही करके जानी है, तो फिर आपको उस रेंज के अंदर से बाइंग करनी पड़ेगी जो zerodha ने आपके लिए डिफाइन करी है, एज पर ओपन इंटरेस्ट या जो भी रीजन वो बोलते हैं, तो उस रेंज के अंदर से बाइंग करनी पड़ेगी। इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और मैं आप में कई बार ये क्वेश्चन तब पूछा है जब मैंने आपको ये करके दिखाया। मैं zerodha में ट्रेड आपके सामने डाल रहा हूँ, ये ऐसा तो है नहीं zerodha ने मेरे लिए कुछ अलग फीचर बनाया कि मुझे बाइंग करना अलाउड है आपको नहीं, ऐसा नहीं है ना। इट इज़ फॉर ऑल, ये इक्वल प्लेटफॉर्म है, आप वहाँ पे सब लोग एक तरीके की चीज़ें कर सकते हैं। तो सिर्फ इतना याद रखो कि मैं पहले सेल मारता हूँ फिर बाई मारता हूँ, आप हमेशा कर ले जाओगे। कोई भी स्ट्राइक अवेलेबल है, आप सारी स्ट्राइक्स बाई सेल कर सकते हो। जस्ट द रीजन आप नेकेड बाई नहीं कर सकते, नेकेड बाई रेंज के अंदर और सिमिलर लॉट्स में जितने लॉट सेल है उतने लॉट ही आप रेंज के बाहर के बाई कर सकते हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उससे ऊपर का जो भी बाई करोगे, जितने भी लॉट, आपको एरर दिखाएगा और आपको प्रॉब्लम आएगी। इसीलिए one by one, one by one करके कहीं ना कहीं हमें इस चीज़ का सोल्यूशन निकालना पड़ता है। इसीलिए सेंसिबल में बास्केट ऑर्डर का लोग कई बार यूज करते हैं इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। आई होप कि मेरे इस वीडियो के बाद आप ये क्वेश्चन नहीं दोहराओगे और आपको इस चीज़ में सहूलियत मिलेगी और आप आराम से ट्रेड्स को कंटिन्यू कर पाओगे, ठीक है। Tata, bye bye and thank you. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, यूट्यूब पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, Theta Gainers को टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर सकते हो। Tata, bye bye.